Day 1 PPV में कौन कौन से रेसलर्स जीत हासिल करने वाले हैं। तो गाइस अब WWE के Day 1 PPV से कुछ ही घंटों पहले इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Results Prediction को लेकर कि यहाँ पर होने वाले इन शानदार मुकाबलों में कौन-कौन से सुपरस्टार जीत हासिल करने वाले हैं और कौन-कौन से नए चैंपियन हमें यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इसे कर दीजिएगा लाइक, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो गाइज जैसे कि यहाँ पर कुछ चैंपियनशिप मुकाबले हैं तो कुछ नॉन टाइटल मुकाबले। तो हम पहले शुरुआत करते हैं नॉन टाइटल मुकाबलों से। अगर पहले बात करें एज वर्सेज मिज के मुकाबले को लेकर तो हमारी प्रिडिक्शन के मुताबिक यहाँ पर एज जीत हासिल करने वाले हैं। अगर बात करें एक और नॉन टाइटल मुकाबले की तो Drew McIntyre versus Madcap Moss के मुकाबले में हमारी प्रिडिक्शन के मुताबिक ड्रू मैकिंटायर जीत हासिल करने वाले हैं। वहीं इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप मुकाबले में शिंसुके नाकामुरा और सेमी ज़ेन के बीच मुकाबला होगा। तो यहाँ पर नया इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन सेमी ज़ेन के रूप में देखने को मिल सकता है। वहीं अगर बात करें R K Bro versus Street Profits के बीच होने वाले रोड टैग टीम चैंपियनशिप मुकाबले की तो हमारी प्रिडिक्शन के मुताबिक यहाँ पर रैंडी ऑर्टन और Matt Riddle road tag team championship को रिटेन करने वाले हैं। वहीं स्मैकडाउन टैग टीम चैंपियनशिप के लिए ऊसोज वर्सेज न्यू डे के बीच मुकाबला होगा। जहां तक मुझे लगता है कि हमें यहां पर new tag team champion New Day के रूप में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा रो वीमेंस चैंपियनशिप के लिए बेकी लिंच और लिव मॉर्गन के बीच मुकाबला होगा और यहाँ पर हमारी प्रिडिक्शन के मुताबिक एक और Title Change देखने को मिलेगा और इस मुकाबले में लिव मॉर्गन जीत हासिल करेंगी। तो फाइनली अब बात कर लेते हैं यूनिवर्सल चैंपियनशिप मुकाबले को लेकर, जहां पर head of the table Roman Reigns और बीस्ट इनकारनेट ब्रॉक लेसनर आमने सामने होने वाले हैं। इस मैच की प्रिडिक्शन कर पाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन हमारी प्रिडिक्शन के मुताबिक यहां पर Brock Lesnar new universal champion बन सकते हैं। और अगर बात करें WWE Championship के लिए होने वाले फेटल फोर वे मुकाबले की, जहां पर Big E, Seth Rollins, Kevin Owens और Bobby Lashley आमने सामने होंगे और इस मुकाबले की प्रिडिक्शन कर पाना सबसे ज़्यादा मुश्किल है। तो यहाँ हम यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देने वाले हैं, जिनमें से एक ऑप्शन आपको चूज करना है और कमेंट बॉक्स में बताना है। यहाँ पर Seth Rollins या फिर Bobby Lashley दोनों में से कोई एक न्यू WWE चैंपियन बन सकता है। तो इन दोनों में से आपकी फाइनल प्रिडिक्शन क्या है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे कर दीजिएगा लाइक और शेयर। जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। धन्यवाद।